नमस्कार। वर्ष 2023 जाते जाते देश की राजनीति में एक लंबी लकीर खींचने जा रहा है। नवंबर माह में जहां देश के पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव हो रहे हैं, जिसे आगामी 2024 में होने वाले lok sabha के चुनाव के सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा है। तीन दिसंबर को इन राज्यों का रिजल्ट आने वाला है, लेकिन इससे पहले पश्चिम बंगाल में एक बहुत बड़ी घटना ने pm modi के सबसे करीबी अडानी को जोरदार झटका दिया है। वैसे कहा जाता है कि देश की राजनीति को काफी हद तक कारपोरेट जगत बहुत गहराई से समझता और महसूस करता है। वह भांप लेता है कि आगे आने वाला समय देश में राजनीतिक गलियारों में क्या हलचल लाने वाली है। वर्ष 2019 में lok sabha चुनाव में जब से मोदी सरकार दूसरे बार सत्ता में आई तो कारपोरेट जगत में सबसे अधिक अगर फायदा किसी को हुआ तो वह Adani Group रहा। पोर्ट किंग के रूप में मशहूर अडानी के पास आज समुद्र के किनारे अधिकतर राज्यों के लगभग दर्जन भर बड़े बंदरगाह आज अडानी के कब्जे में हैं। वैसे 2019 lok sabha चुनाव के बाद एक बात और देखने को मिली कि इस कारपोरेट जगत के सामने एक लकीर भी खींच दी गई कि वह केवल ऐसे राज्यों में ही अपने प्रोजेक्ट को बढ़ावा देगा जहां उसका शासन है, या अगर ऐसे राज्यों में काम करना जरूरी होता है जहां शासन नहीं है तो वहां वह केंद्र की योजनाओं में अपनी दखल और पैसा लगाएंगे। इन परियोजनाओं और योजनाओं से जहां इन कारपोरेट जगत को अच्छा खासा फायदा होता रहा है, वहीं उसका सत्ता पार्टी अच्छा खासा राजनीतिक लाभ भी उठाती थी। यह क्रम लगभग चार साल तक निर्बाध गति से चलता रहा, लेकिन अब इस बीच देश में चल रही राजनीति बयार से कारपोरेट जगत जरूर कुछ सहम सा गया है। आने वाले देश की राजनीतिक नब्ज की धड़कनों को समझते हुए अब यह कारपोरेट जगत ऐसे राज्यों के क्षत्रपों से भी हाथ मिलाने लगे हैं जहां वह पहले सोचने की भी हिमाकत नहीं करते थे। ये कारपोरेट जगत ऐसे राज्यों में अपनी चहकदमी तेज कर दिए हैं जहां उन्हें लगता है कि इन राज्यों के क्षत्रपों का आने वाले देश की राजनीति में अच्छा खासा दखल होने वाला है। सबसे पहले हम अभी हाल में पश्चिम बंगाल में आए कारपोरेट जगत में भूचाल से करते हैं। पिछले साल जहां सीएम mamata banerjee ने अपने यहां के एक बंदरगाह को भी जहां Adani Group को दिया, यह लगभग पच्चीस हजार करोड़ रुपए का था। और जब पिछले वर्ष बहुत तामझाम के साथ वह पोर्ट अडानी को दिया गया तो उस वक्त इस बात का जोरदार ऐलान भी हुआ कि अडानी के कुछ और बड़े प्रोजेक्ट पश्चिम बंगाल में आएंगे। लेकिन उस वक्त पश्चिम बंगाल के इस कारपोरेट जगत को जोरदार झटका लगा जब एक विज्ञापन वहां के अखबार में छपा जिसमें यह ऐलान किया गया कि जिस पोर्ट के बारे में पहले ऐलान हुआ था अब उसका फिर नए सिरे से टेंडर निकलेगा, जिसका सीधा अर्थ यही निकलता है कि अडानी को दिया गया पोर्ट कैंसिल कर दिया गया। यह कोई छोटी घटना नहीं है। वैसे वहीं इसके पीछे एक और राजनीतिक कारण को माना जा रहा है।
विगत काफी दिनों से ईडी mamata banerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी के खिलाफ कार्रवाई कर रही है, जिससे mamata banerjee काफी नाराज चल रही थी। माना जा रहा है कि mamata banerjee मोदी के सबसे करीबी अडानी को प्रोजेक्ट से बाहर का रास्ता दिखाकर हिसाब किताब बराबर करने की कोशिश की है। लेकिन यहां उससे बड़ी बात की हम बात करते हैं, जहां कभी पहले जिस कारपोरेट जगत का पहले अडानी से अधिक देश विदेश में रुतबा था, वह मोदी के आने बाद धीरे धीरे हाशिए पर चले गए, जिसे आप अंबानी ग्रुप के नाम से जानते हैं। यहां एक बात और मार्के की बात है कि अंबानी ग्रुप पहले से ही पैंतालीस हजार करोड़ जहां पहले से ही पश्चिम बंगाल में खर्च कर रही थी, वहीं अब बीस हजार करोड़ रुपए और प्रोजेक्ट पर खर्च करने जा रही है। जानकार बताते हैं कि mamata banerjee ने अपने पोर्ट का काम जो पच्चीस हजार करोड़ का है, उसे अब अंबानी को देने का मन बना लिया है। यानी पश्चिम बंगाल से अडानी को mamata banerjee को जहां बाहर का रास्ता दिखा दिया, वहीं अंबानी के रेड कारपेट बिछाकर स्वागत करने की तैयारी करने जा रही है। वैसे यहां यह प्रश्न महत्वपूर्ण नहीं है कि कौन आउट हुआ और कौन इन। यहां महत्वपूर्ण यह है कि क्या इन कारपोरेट जगत को 2024 में आने वाले राजनीतिक हवा का रुख अब समझ में आने लगा है, क्योंकि अडानी ने इधर बीच कई प्रोजेक्ट ऐसे राज्यों में करने की तैयारी के लिए हाथ पैर मारना शुरू कर दिया, जहां पहले वह झांकना भी पसंद नहीं करती थी। वैसे देखा जाए तो इस मामले में अंबानी बिना किसी तामझाम व हल्ला गुल्ला के काम करना ज्यादा पसंद करते हैं, जिसे पिछले चुनावों में देखा जा सकता है। वैसे इस बीच अगर आप ध्यान देंगे तो कांग्रेस के बड़े नेता भी इन दिनों कारपोरेट के केवल अडानी को ही निशाने पर ले रहे हैं, जबकि पहले अडानी अंबानी दोनों को नाम लिया जाता रहा है। यहां प्रश्न यह और महत्वपूर्ण हो जाता है कि जिस 3 दिसंबर को 5 राज्यों के आने वाले विधानसभा चुनावों के परिणाम व आगामी 2024 के lok sabha चुनाव के रिजल्ट को लेकर जहां देश की जनता और राजनीति दल कयास लगा रहे हैं, वहीं क्या इन कारपोरेट जगत ने अभी से पूरी तरह से भांप लिया है? क्या उन्हें अब यह लगने लगा है कि किसके साथ रहने से फायदा है और किसके साथ नुकसान? या आगामी आने वाले समय में किस राज्य के क्षत्रप की आने वाली राजनीति में कितनी पकड़ होने वाली है? क्या पश्चिम बंगाल में अडानी व अंबानी के आउट ऑफ इन के पीछे कहीं कोई बहुत बड़ी पटकथा तो नहीं लिखी जा रही है जो अभी तक राजनीति व कारपोरेट जगत के बीच चल रही कहानी से इतर जाती हो? बहरहाल हम 3 दिसंबर का इंतजार करते हैं और इस सेमीफाइनल के रिजल्ट के आधार पर आगामी फाइनल 2024 में मैच का आकलन करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।